जय हिंद, जय Bharat and welcome to DEF Talks. This is Aadi Achint. China बड़ा गुस्से में है और मोदी साहब के आने के टाइम पे चाइना ने बड़ा अच्छे से विश करा मोदी जी को, कांग्रेचुलेशंस फॉर कमिंग बैक। लेकिन वहां से गोबर टाइम्स ने अपना प्रोपेगेंडा चला रखा था, मोदी जी इतने वीक हैं, क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे। तो चाइना अपना फीलर भेजने की कोशिश कर रहा था। उसी बीच में ताइवानीज प्रेसिडेंट, जो नए इनकमिंग प्रेसिडेंट है, उन्होंने मोदी जी को विश करा कि भाई congratulations and we look forward for better relations with Bharat. Modi ji ने बोला हाँ जी sir, we also look forward for better relations with Bharat, हमारा काम इतना चल रहा है, हम उसको आगे लेके जाएंगे, very good, done done done. वहां पर चाइना में लग गई आग। और ये चीज मैं आपको बोलूं, चाइना के अंदर भी इवन विद the citizens बड़ी जोर से आग लगी है, क्योंकि ये लोग घबरा गए हैं, बहुत गुस्से में है, बहुत ज्यादा। ओहो हो, रिएक्शन चाइना का जबरदस्त आया है। तो जरा उस रिएक्शन के बारे में बात करेंगे and let's try and figure out ये मोदी जी की कोई नई भारत की अभी चाइना पॉलिसी आने वाली है, what is the game, let's dig into it. So as as I was telling you, मैं आपको एक टाइमलाइन बताता हूँ कि ये ये सब चीजें क्या हुई। सुबह सुबह पाँच जून सुबह करीब साढ़े बारह बजे के करीब में ताइवानीज प्रेसिडेंट लाई ने कंग्रेचुलेशन भेजा। uh, शाम को छः साढ़े छः बजे, आपको बताइए उस दिन तो काफी बिजी था, साढ़े छः बजे मोदी साहब ने thank you करा। छह जून को अगले दिन एक रात तो पूरा सोया, चाइना ने बोला कि साहब ऐसे मत करो यार, आप ये क्या कर रहे हो। और उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर एक मैसेज आया कि भाई you have to adhere to one China policy, आप माने हुए हो, आप ये हो, आप वो हो, तो आपको ये सब करना है, you can't do this. यहां तक कि उनके जो फायर्ड, जिनको नौकरी से निकाला गया था, गोबर टाइम्स के चीफ एडिटर जिनको लिटरली नौकरी से निकाला गया था क्योंकि उन्होंने xi jinping के बारे में कुछ बेवकूफी बोल दिया था, वो कहते हैं भाई Narendra Modi has crossed a line, going in this direction will make, he will make India pay the price. ओहो हो हो, मतलब <clears throat> धमकी मारी इसने। और ये भाई वही है जो नैन्सी पेलोसी का प्लेन जब आ रहा था ताइवान के अंदर, ये उड़ाना चाहता था, कहता we'll blow up the plane, हम आ, आसमान से उड़ा देंगे उसको। अबे वहां पर तुम कुछ कर नहीं पाए, वो आई वो गई, कितने लोग आए कितने लोग गए। उसके बाद साई इंग-वेन खुद यूएसए चली गई। तुम हर शाम को जाके बोलते हो कि सब हम सराउंड कर रहे हैं ताइवान को, हम ये कर रहे हैं, हम वो कर रहे हैं, धेले की तुम्हारे पास दम नहीं है, लेकिन क्रॉस the line. चलिए जी ठीक है। अब जरा एक और थोड़े से देख लीजिए, चाइना ने जो मिनिस्ट्री ऑफ Foreign Affairs का फॉर्मल स्टेटमेंट है कि भाई चाइना ने हमेशा बोला है कि भाई जो भी है ऑफिशियल कॉन्टैक्ट ताइवान के साथ नहीं होना चाहिए, हमारे थ्रू होना चाहिए, और there is only one one China, और ये चीज आपको याद करनी चाहिए क्योंकि आपने भी इसको अग्री किया हुआ है। देखिए अग्री किया हुआ है, अगर मैं आपको बताई बताऊं कि सुषमा स्वराज जी का एक स्टेटमेंट था कि भाई for us to recognise one China you need to recognise one India, simple as that. तो ये चीज बड़ी क्लियर है। उसके बाद से भारत ने वन चाइना पॉलिसी के बारे में कभी भी कोई स्टेटमेंट नहीं दिया है, and that's something which is very very interesting. Now देखिए उसके बाद वीबो के अंदर आग लगी हुई, भाई मोदी को पता है South China Sea, East China Sea, Taiwan, ये वो ये सब कुछ यहाँ का है, तिब्बत प्लेटो भी चाइना का है, मोदी को ऐसे बिल्कुल नहीं करना चाहिए, ये नहीं करना चाहिए, वो नहीं करना चाहिए, हम तो बिल्कुल टॉलरेट नहीं करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। देखिए ये चीज इनको भी समझ में आनी चाहिए कि साहब आपने जो उल्टा काम इधर पे भारत में किया है उसके बाद आपको जवाब तो मिलेगा। अब जवाब मिलेगा, it is a completely ridiculous Chinese reaction. देखिए साहब ऐसा है, अगर xi jinping को चाहिए था तो अपने आप ही बोल देते यार थैंक यू और कांग्रेचुलेशंस। आपके मिनिस्ट्री ऑफ Foreign Affairs ने बोला ये, आपको इतना ही पर्सनल कांटेक्ट चाहिए मोदी से और आपको जलन हो रही है कि मोदी साहब कहीं और से बात कर रहे हैं, तो आप अपने आप ही TWITTER उठा के कर लेते हैं यार, xi jinping साहब को क्या प्रॉब्लम है? तो TWITTER बैंड है चाइना, नहीं नहीं यार बड़े लोगों के लिए तो बैंड थोड़ी है। So please that's not a problem, you could have literally just picked up a phone, tweeted it out कि साहब ऑल दैट गुड। अब गेम में ट्विस्ट क्या आया? ट्विस्ट ये आया कि जो चाइनीज एम्बेसडर टू इंडिया है वो कल जैसी ये उसके बाद से वो रोना शुरू हो गए इन चीजों के बारे में। रोना तो ऐसा शुरू हो गया है कि पहले तो उन्होंने एक फोटो खींची जिसके अंदर by the way he incurred inferred into lot of people's privacy, क्योंकि इन्होंने प्राइवेट कार्स की फोटो खींची है और उस फोटो में कार्स के नंबर्स बड़ी क्लियरली दिखते हैं। So that is not acceptable. तो चाइनीज एम्बेसडर टू इंडिया को एक थोड़ा सा समझ में आना चाहिए कि साहब this is India, this is not China, जहां आप लोगों की प्रिवेसी के ऊपर एक्शन ले सकते हो कि आप किसी की भी गाड़ी का नंबर उठा के ऑनलाइन डाल देते हो। You are ambassador, please behave like that. ये मेरा एक उनको मैसेज रहेगा। दूसरा कहते हैं कि साहब देखिए यहाँ पर कोरियन कार है, यहाँ पर जापानीज कार है, यहाँ पर जर्मन कार है, यहाँ पर अमेरिकन कार है, बट हमारे यहाँ पर चाइनीज की कार क्यों नहीं है? क्यों? क्योंकि ऐसा है चाइनीज की कार इसलिए नहीं है क्योंकि आप बोलते हो हम डंपिंग करते हैं, ये गलत बात है। सबको लेवल प्लेइंग फील्ड मिलना चाहिए। लेवल प्लेइंग फील्ड की चाइनीज बात करते हैं जिन्होंने एक ऑपोजिशन पार्टी के साथ एमओयू साइन करा to basically destroy industry. Level playing field Chinese बात करते हैं जो बेसिकली यहाँ पर इस टाइम पे भी जस्ट बिफोर द पेंडेमिक, अगर आपको एक चीज मैं बताऊं तो आपको काफी शॉकिंग रहेगी, जस्ट बिफोर द पेंडेमिक इन्होंने जो मास्क बनाने के पेपर्स और पीपीई बनाने का जो you know non woven cloth होता है वो बल्क क्वांटिटी में भारत से खरीदा था जब तक पेंडेमिक अनाउंस नहीं हुआ था। तो ये तो चाइना करता है, एंड जब हमने मांगा वहां से डिले ये वो हो रहा था। This is the reality of China, ठीक है। उसके बाद भारत ने अपनी इंडस्ट्री बना ली and became the second largest exporter and Chinese companies के साथ कंपटीशन में आ गया भारत, वो अलग चीज है, that's a different story, that is Bharat capacity. But China का इंटेंशन ये रहता है, ठीक है, they want to not get into your market, they want to destroy your industry and make you dependent on their market. तो ये चाइनीज एम्बेसडर चाहता है तो होगा नहीं, रोते बहुत हैं, ठीक है। नाउ फनीली स्पीकिंग मैं आपको एक और चीज बताऊं, चाइना ने काफी, मेरे पास जो थोड़ी बहुत खबरें आ रही हैं, एंड अभी तक मैं इसके बारे में ज्यादा मैं बोलना नहीं चाहता क्योंकि अभी तक फुली कंफर्म नहीं है, ठीक है। बट जो मेरे पास इनपुट्स आ रहे हैं कि भाई बहुत सारा पैसा चाइना से नेपाल गया, नेपाल से बिहार की तरफ आया है, बिहार से ईस्टर्न यूपी, मुंबई, बंगाल की तरफ फैलाया गया है, जहां पर local certain people were paid. आपको समझ में आ रहा होगा किन की मैं बात कर रहा हूं। They were paid to influence certain outcomes. और ये चीज मैं बहुत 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 चीजें मैं आपको बता रहा हूं, बहुत बारी बोल चुका हूं, Sino Wahhabi leftist alliance is not a joke. ये लोग सब हाथ में हाथ डाल के काम करते हैं, ठीक है। And these guys, by the way, let me just say this a little further also, इन लोगों ने एक चीज और करी है। ये पैसे को अभी थोड़ा बहुत पैसा भेजा, चाइना के पास खुद तो इतना है नहीं, जो भी भेजा बूझा, यहां पर इंकरेजमेंट क्या हुई कि आप जो ये B grade C grade type movies बनाइए, उसके अंदर इन्वेस्ट करिए और पैसे को जरा <clears throat> डबल ट्रिपल करिए। That is been done with certain connections within the system, and उस पैसे को चैनलाइज किया गया है through the returns of these movies and this and that into politics and into creating narratives against the system in Bharat. तो ये चीज भी चाइना ने करी है और ये चीज हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी के ऊपर पता होगी, देयर इज नो क्वेश्चन, और उसके ऊपर एक्शन भी होगा, ठीक है। वैसे भी ये जो जो भी इतना बड़ा इलेक्शन का ये जो कचरा हुआ है, इसके ऊपर ऑब्वियसली इन्वेस्टिगेशन तो होगी, आपस में ये लोग बात करेंगे, उसमें जो जो चीजें निकलेंगी उनके ऊपर एक्शन भी होगा। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा आगे देखने के लिए कि साहब ये स्टोरी आगे जाती कहाँ है। बट देखिए अभी खबरें और ये भी आ रही हैं कि भाई साहब भारत भी कहीं ना कहीं एक स्ट्रॉन्ग स्टेप ले सकता है। मैं आपको बताता हूँ कैसे। पहले तो साहब दलाई लामा साहब जा रहे हैं यूएसए, ठीक है जी। दलाई लामा साहब जा रहे हैं यूएसए, उनकी ना कोई इलाज करना है तो यूएसए जा रहे हैं। पता नहीं है भारत में ऐसे हॉस्पिटल हैं कि नहीं है कि दलाई लामा को कोई ऐसी बीमारी है कि भारत में उसका इलाज नहीं हो सकता, क्योंकि भारत का जो health care infrastructure is much better than the US. But चलो ठीक है, जा रहे हैं वहां पर, विंक विंक। तो वो वहां पर जाएंगे, उनकी काफी पॉलिटिकल मीटिंग्स होंगी, काफी चीजें वहां पर होंगी जिसकी फैसिलिटेशन भारत करा रहा है। इससे भी अभी आग लगने वाली है। तभी मैंने बोला आपको कि वहां पर टिबेट के बारे में काफी डिस्कशन शुरू हो चुकी है, क्योंकि यहाँ पर भी एक प्रेशर पॉइंट क्रिएट किया गया है। ये चीज हम लोग बहुत टाइम से बोल रहे हैं कि चाइना के प्रेशर पॉइंट्स पे थोड़ा सा प्रेशर डालना शुरू करिए, क्योंकि ये चीखेंगे, इनके अंदर इतनी टॉलरेंस नहीं है जितना ये लोग हमारे पे उल्टे उल्टे काम करते हैं, हमारे पे अटैक्स करते हैं। अगर इनका पांच परसेंट भी वापस इनकी तरफ जाएगा, ये रो देंगे। And that is a very clear example which is being shown. मेरे हिसाब से it's a good start if Modi 3.0 अगर ये पॉलिसी को कंटिन्यू रखता है, एक स्ट्रॉन्ग एंटी चाइना पॉलिसी, एक strong pro Bharat interest policy, which is not you know to to do कि भाई हम चाइना के पीछे बस हाथ धो के पड़े ना। भारत के इंटरेस्ट में जो चीजें हैं उसके अंदर एक जो भी काम करना है आपको, जिसके साथ भी काम करना है वो करना है। If that is done, I think this term is going to be very very interesting and कहीं ना कहीं एक शिफ्ट दिखेगा आपको with regards the China policy. तो आगे आगे देखेंगे क्या होता है, बट then स्टे ट्यून्ड। आज भी बहुत इंटरेस्टिंग पॉडकास्ट आने वाले हैं आपके साथ, so we will catch up with you in the day and stay tuned guys. Like करिए वीडियो को, सब्सक्राइब करिए चैनल को अगर आपने नहीं करा है, and most importantly share these with your friends and family. ये तो छोटे वीडियोस हैं, you can always share them. And हाँ, अगर आप इस चैनल की तरफ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं यूजिंग द क्यूआर कोड या फिर PayPal का डिस्क्रिप्शन, जो PayPal का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में है, या फिर सुपर स्टिकर्स, सुपर चैट्स या मेंबर्स बन के, please if you can do so. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।